किसान भैया नमस्कार, मैं हूं गोविंद पटेल, आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम लोग जो है बात करने वाले हैं कि हाइब्रिड धान अच्छा है कि जो अपना इम्प्रूव धान या फिर रिसर्च धान अच्छा है। इसके बारे में बहुत से किसान भाई ने कमेंट किया था कि इस जो है खरीफ सीजन हम लोग जो है अपना हाइब्रिड लगाएं कि अपना रिसर्च वेराइटी लगाएं। तो आज की वीडियो में हम लोग इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात ये रहती है जो हाइब्रिड धान और इम्प्रूव धान रहते हैं या फिर जो हमारा जो रिसर्च धान रहते हैं, दोनों में काफ़ी अंतर ये रहता है। जो अपना हाइब्रिड धान रहता है, चूँकि हम लोग खुद हाइब्रिड धान भी प्रोड्यूस करते हैं और अपना उन्नत किस्म भी जो है हम लोग बनाते हैं, बीज का काम हमारा रहता है। तो तो हाइब्रिड धान में हम लोग क्या करते हैं वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। हाइब्रिड धान में हमको कंपनी की तरफ से मेल और फीमेल जो धान मिलता है तो उसको हम लोग लगाते हैं, उसको जो है क्रॉस करवाते हैं और उसके बाद जो बीज बनता है उसको हम लोग फिर कंपनी को दे देते हैं। तो कंपनी उसको जो है तीन सौ से चार सौ रुपये किलो में जो है बेचती है। कंपनी हमसे सौ रुपये किलो में, सौ एक सौ बीस रुपये किलो में जो है लेती है। इस तरीके का उनका जो है रेट रहता है। दूसरे नंबर पे आता है इम्प्रूव वैरायटी क्या होती है। इम्प्रूव वैरायटी जो रहती है वो एक नॉर्मल ही वैरायटी रहती है, लेकिन उसमें जो है उसके मतलब अब ये बोल सकते हैं कि उसमें जो कमियां रहती हैं उसको छाँट छाँट के छाँट छाँट के उसको जो है एक अच्छी वैरायटी जो है प्रोड्यूस किया जाता है, तो एक उन्नत वैरायटी रहती है। हाइब्रिड वैरायटी का क्या रहता है कि उसको आप एक बार लगा सकते हैं, अगले बार आप नहीं लगा सकते। जो एफ टू एफ वन जो वैरायटी रहती है वो वो जो जो भी आपको मिलता है वो एफ वन रहती है। उसके बाद आप अगले साल लगाते हैं तो एफ टू हो जाता है। एफ एफ वन में ये रहता है कि उसके जितने भी मतलब बीजातीय गुण रहते हैं, जिसमें अवगुण जिसको हम लोग बोलते हैं, वो छुप जाता है पहले साल में। अगले साल में उसके जो है अवगुण भी जो है दिखना चालू हो जाता है। तो अगर हम लोग अब मुद्दे में आते हैं कि हम लोग हाइब्रिड लगाएं कि इम्प्रूव वैरायटी लगाएं। देखिए, हाइब्रिड जो धान रहती है वो एक सिलेक्टेड पर्पज़ के लिए बनाया जाता है। जैसे कि कहीं पर सूखा पड़ता है तो ऐसे वैरायटी जो सूखे को सहन कर सकती है, एक दूसरा वैरायटी जो थोड़ा अच्छा उत्पादन देती है, दोनों को क्रॉस कर दिया जाता है, जिससे कि आप सूखे में लगाते हैं तो सूखे को भी सहन करता है और उत्पादन भी अच्छा देता है। इसी तरीके से बहुत से वैरायटी रहते हैं जो ज़्यादा उत्पादन के लिए बनाया जाता है, तो दो ज़्यादा उत्पादन देने वाली वैरायटी को जो है मिक्स करके बना दिया जाता है। और एक अलग रहती है, जैसे कि आपको जो है आपका धान गिरना नहीं चाहिए लेकिन उत्पादन भी आपको ज़्यादा चाहिए, या फिर आपके धान में भूरा माहौल लगना नहीं चाहिए, या फिर फंगस नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे जो वैरायटी रहते हैं जिसमें फंगस नहीं लगते लेकिन उत्पादन कम देता है, तो उसको एक अच्छे उत्पादन देने वाली वैरायटी के साथ क्रॉस करके जो है बनाया जाता है। तो हाइब्रिड धान के उत्पादन और जो अपना इम्प्रूव धान के उत्पादन, दोनों के उत्पादन लगभग सेम रहती है। दोनों में आप 25 से लेकर 45 कुंटल के एवरेज जो है आप प्राप्त कर सकते हैं। मैंने जब जो है 40 कुंटल का आंकड़ा जब हमने रबी की क्रॉप में छुआ था तो वो एक एम टी यू की 10-10 वैरायटी थी, हज़ार दस हम लोग बोलते हैं, तो 10-10 वैरायटी थी जो कि बहुत ही अच्छा लगभग 40 कुंटल का जो है दिया। हाइब्रिड वैरायटी भी जो है आपको 25 कुंटल देंगे, ऐसी नहीं कि आप हाइब्रिड लगाते हैं तो आप आपको जो है मतलब कि 40 कुंटल का जो है मिल जाएगा। आप अच्छा मैनेजमेंट करेंगे तो आप हाइब्रिड में भी अच्छा जो है प्राप्त कर सकते हैं। अब जब हम लोग बात कर सकते हैं तो कि दोनों में से किसको लगाएं। देखिए, अगर आपका एक स्पेशल पर्पस है, कहने का मतलब जैसे आपके पास सॉल्टी भूमि है या फिर आपको जो है कुछ ऐसा चाहिए जो कम बीमारी लगे, ऐसे कुछ चाहते हैं तो आपको हाइब्रिड लगाना उचित रहता है। और आप ऐसे ही नॉर्मली भाई अच्छा उत्पादन आ जाए बस तो आपको जो है इम्प्रूव वैरायटी लगानी रहती है। इम्प्रूव वैरायटी में भी बहुत से वैरायटी हैं जो अच्छे उत्पादन भी देती हैं, बहुत में जो है अपना भूरा माहो के प्रति रेसिस्टेंट रहता है, गिरता नहीं है, ज़्यादा उत्पादन भी देती है। तो दोनों वैरायटी सेम है। इम्प्रूव वैरायटी आपको सस्ते में मिलेंगे और हाइब्रिड वैरायटी आपको जो है महंगे में मिलेंगे। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि हमारा छत्तीसगढ़ का बेल्ट है तो हम लोग यहाँ 20 किलो पर एकड़ रोपाई के लिए यूज़ करते हैं, पंजाब में पाँच किलो करते हैं तो उनके लिए हाइब्रिड चलेगा, भाई पाँच किलो है है ना? अगर आप बीस किलो को तीन सौ रुपये के हिसाब से जोड़ोगे तो फिर अब तो महंगा पड़ गया, तो उनके लिए सही है। लेकिन अब ऐसे बेल्ट में है जहाँ पे आप ज़्यादा धान घना लगाते हैं, जैसे हमारा छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा साइड हो गया, नीचे आंध्रा साइड हो गया, यूपी में भी कुछ ऐसे चलता है, तो आपके लिए इम्प्रूव वैरायटी ही अच्छी है। तो दोनों वैरायटी के बारे में मैंने आपको बता दिया कि हाइब्रिड और इम्प्रूव दोनों में से कौन सा बेटर है। तो दोनों के दोनों बेटर हैं भाई, दोनों के दोनों बेटर हैं, लेकिन आपके पैसा, आपके पास कम पैसा है तो आप इम्प्रूव वैरायटी लगा लीजिए, आपको कुछ विशेष गुण चाहिए तब आप जो है हाइब्रिड वैरायटी का चयन करिए। हाइब्रिड वैरायटी एक तो पतले दाने रहते हैं जिसकी वजह से वजन भी थोड़ा सा कम आता है। इम्प्रूव वैरायटी जो रहती है उसमें आप अनेक टाइप से मोटा दाना, पतले दाने में, थोड़े लंबे दाने में, डिफरेंट डिफरेंट आपको जो है मिल जाता है। तो वैरायटी ऑफ नंबर्स आपको ज़्यादा मिलते हैं रिसर्च वैरायटी में। मेरा फेवरेट रिसर्च है, मैंने हाइब्रिड जो है कब से छोड़ दिया है और अभी जो है हाइब्रिड लगाने का भी मूड में नहीं है। तो आप अपने हिसाब से जो है इन दोनों का चयन कर सकते हैं। निश्चित तौर पे आज के वीडियो में जो है आपका काम आया होगा। रिसर्च वैरायटी के बीज आप अगले साल के लिए रख सकते हैं, लेकिन हाइब्रिड के बीज आप नहीं रख सकते, इसका भी आपको जो है ध्यान रखना होगा। तो आने वाले समय में और वीडियो हम लोग धान से रिलेटेड डालेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।